Hey guys, this is CA Saurabh Singh Baghel and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम gross investment, net investment and depreciation and इसके अलावा हम बात करेंगे net factor income from abroad. मैं आपको बता दूं, आप playlist अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करेंगे तो आपको Business Studies class 12th और इकोनॉमिक्स class 12th एंड साथ ही साथ अकाउंट्स के भी वीडियोस अवेलेबल हैं वहां पर, तो आप देख सकते हैं उनको, आई बटन पे भी आपको मिल जाएंगे। वीडियो शुरू करें, लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल सब्सक्राइब कर लें और ये वीडियो अपने क्लासमेट के साथ ज़रूर शेयर करें। तो इन्वेस्टमेंट का मतलब सबसे पहले क्या होता है, देखो आम आदमी की भाषा में और इकोनॉमिक्स की लैंग्वेज में दोनों में इन्वेस्टमेंट में डिफरेंस होता है। एक पर्सन अगर वो कहीं पे किसी कंपनी के शेयर भी खरीद ले तो वो क्या कहता है कि मैंने इन्वेस्टमेंट कर दिया, लेकिन इकोनॉमिक्स में इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है addition to the capital stock of an economy. आपके कैपिटल स्टॉक में चेंज आना चाहिए, मतलब इन्वेस्टमेंट का मतलब है कोई नई एसेट जनरेट होनी चाहिए, मतलब जिससे आपका कैपिटल फॉर्मेशन बढ़े। कैसे? मान लीजिए पहले एक मशीनरी थी, ठीक है ना, अब हमने दो मशीनरी और खरीद ली तो हमारे पास टोटल मशीनरी कितनी हो गई, तीन हो गई। तो ये क्या है, आपका नई चीजें आनी चाहिए। नई चीजें मतलब कैपिटल स्टॉक एक्चुअल में आपका बढ़ना चाहिए। जैसे मान लो एक बिल्डिंग था, ये बिल्डिंग बन गया तो कैपिटल स्टॉक बढ़ गया कंट्री का, लेकिन इसी बिल्डिंग को आप बार बार बेचे जा रहे हैं, तो एक बिल्डिंग बेचा आपने, उसी बिल्डिंग को बेचा दूसरे को, फिर उसी बिल्डिंग को बेचा तीसरे को, तो ये कैपिटल स्टॉक में इंक्रीज नहीं है, कैपिटल स्टॉक तो एक ही बिल्डिंग का बढ़ा, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि कैपिटल स्टॉक मतलब सेकेंड हैंड आइटम्स अगर आप बेच रहे हैं तो आम आदमी तो उसको भी इन्वेस्टमेंट कह देता है, लेकिन वो इन्वेस्टमेंट नहीं है, ठीक है। तो हमें ध्यान रखना है कि कैपिटल स्टॉक में क्या होना चाहिए, इंक्रीज होना चाहिए, उसको हम बोलते हैं क्या, एडिशन ऑफ कैपिटल फॉर्मेशन होना चाहिए, तो हम उसको कहेंगे इन्वेस्टमेंट। जैसे construction of building, purchase of machinery, new machinery basically. अब इन्वेस्टमेंट की बात करें तो इन्वेस्टमेंट दो तरीके के होते हैं, gross investment and net investment. पहले ग्रॉस की बात करें, देखो कोई भी चीज ग्रॉस है मतलब वो इंक्लूडिंग depreciation है, वो क्या है, इंक्लूडिंग depreciation. तो gross investment is addition to the stock of capital before making allowance for depreciation, मतलब इसमें depreciation घटा नहीं है। It consist of fixed capital and unsold stock. इसमें क्या होता है, fixed capital and unsold stock include किया जाता है। अनसोल्ड स्टॉक को भी क्या कर लिया जाता है, at the end of the year मान लिया जाता है कि वो भी क्या है, कैपिटल गुड्स है, ठीक है। और अगर हम उसी Gross investment में depreciation माइनस कर देंगे तो we will get net investment, हमें क्या मिल जाएगा, net investment. तो it is the actual addition made to the capital stock of economy in a given period is termed as net investment. Gross investment minus depreciation. क्यों depreciation माइनस करेंगे? क्योंकि वियर एंड टीयर की वजह से मशीनरी कई बार खराब हो जाती है, तो ये एक्चुअल एडिशन है, ये टोटल एडिशन है और इसमें से माइनस कर दिया depreciation तो मिल गया हमें net investment. तो आप इसको वीडियो को पॉज करेंगे और इसको नोट कर लेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं। अब depreciation क्या है भैया? Depreciation is also known as consumption of fixed capital, इसको बोला जाता है, करंट रिप्लेसमेंट कॉस्ट भी बोला जाता है। तो depreciation का मतलब होता है fall in value of fix assets. Depreciation हमेशा फिक्स एसेट्स पर ही लगाए जाएंगे, ध्यान दीजिएगा। फॉल इन वैल्यू मतलब उसकी वैल्यू में कमी आना। कैसे, किन, किस रीजन से हो सकता है? नॉर्मल वियर एंड टीयर, आप यूज करते जा रहे हैं तो मशीनरी यूज होती जा रही है तो सेकेंड हैंड होती जा रही है। जैसे आप गाड़ी खरीदते हैं तो उसको यूज करते करते उसकी वैल्यू कम हो जाती है, या कोई मशीन खरीदते हैं तो यूज से उसकी वैल्यू कम हो जाती है। फिर पैसेज ऑफ टाइम मतलब क्या है, टाइम बीत गया, आप मान लीजिए किसी मशीनरी को यूज नहीं भी कर रहे हैं लेकिन फिर भी वो रखी रखी रखे रखे उसकी वैल्यू खराब हो जाती है। जैसे नेचुरल फैक्टर्स की वजह से हो सकता है, रेन, ठीक है ना, और मान लीजिए वेदर, तो मशीन में क्या होता है, रस्ट लग जाता है, जंग लग जाता है, तो वो सारी चीजें क्या हैं आपके passage of time. And expected obsolescence, ये क्या है भैया, मतलब टेक्नोलॉजी चेंज हो जाए। आप तो बड़े नाचते गाते एक मशीन लेके आए थे कि भैया मशीन हम बहुत बढ़िया लेके आए, लेकिन टेक्नोलॉजी चेंज हो गई तो क्या होगा, उसमें भी क्या माना जाएगा, depreciation मान लिया जाएगा, depreciation लगाना पड़ सकता है, ठीक है। तो ये रीजंस हैं, आप इसको नोट करिएगा। अब आते हैं, एक टर्म है net indirect taxes. Net indirect taxes का फॉर्मूला होता है इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी। तो net indirect tax refers to the difference between indirect tax and subsidies, ठीक है। अब अगर हम बात करें इनडायरेक्ट टैक्स एंड सब्सिडी क्या होता है, तो ये हमें समझना पड़ेगा। तो इनडायरेक्ट टैक्स की अगर हम बात करें, what is indirect tax? Indirect tax, sorry यहां पर पेज आ गया। इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है tax, those taxes which are imposed by government on production of goods and services. ऐसे टैक्सेस जो गवर्नमेंट द्वारा लगाए जाते हैं गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन पे, जैसे जीएसटी लगाया जाता है। गुड्स आप सेल सप्लाई करेंगे तो, सर्विस सप्लाई करेंगे तो जीएसटी लगेगा। अब इनडायरेक्ट टैक्स से होता क्या है? इनडायरेक्ट टैक्स से किसी भी गुड्स का प्राइस बढ़ जाता है। कैसे? मान लो एक शर्ट का एग्जांपल लिया है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन उसका एक हज़ार है। कितना है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन? एक हज़ार। अब सरकार ने उस पर अगर अठारह परसेंट जीएसटी लगा दिया तो एक, एक सौ अस्सी रुपए जीएसटी लग जाएगा। कैसे? अठारह परसेंट एक हजार पर तो एक सौ अस्सी रुपए, तो मार्केट में वो कितने में बिकेगा? ग्यारह सौ अस्सी। तो आप देख सकते हैं प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट बढ़ गया, एक हजार से बढ़ के ग्यारह सौ अस्सी हो गया। ये किसकी वजह से हुआ? इनडायरेक्ट टैक्स जीएसटी की वजह से हुआ, ठीक है। अब हम बात करते हैं subsidies की।
तो सब्सिडी क्या होता है भैया? सब्सिडी देखो, सरकार क्या करती है, कई बार फर्म्स एंड हाउस होल्ड को क्या करती है, इकोनॉमिक असिस्टेंट देती, असिस्टेंस देती है। असिस्टेंस मतलब होता है मदद देती है आर्थिक तौर पे, जिससे जनरल वेलफेयर हो सके। जैसे इंडिया में एलपीजी सिलेंडर पे आपको मिलता है ना, आधार लिंक्ड अकाउंट नंबर में आप आठ सौ रुपए का खरीदते हैं, फिर आपको ढाई तीन सौ रुपए वापस आ जाते हैं। किसानों को फर्टिलाइजर्स पे मिल जाता है, जो फर्टिलाइजर बनाने वाली कंपनियां होती हैं उनको सब्सिडी मिल जाती है। अब सब्सिडी से होता क्या है, सब्सिडी से आपके प्राइसेस कम हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए आपने 800 का सिलेंडर खरीदा लेकिन 300 रुपए मिल गए, तो आपको कितने में पड़ा, 500 में पड़ा। इसी तरह से फर्टिलाइजर मान लीजिए कंपनी ने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन 1000 किया था, सरकार ने बोला 300 रुपए हम सब्सिडी देंगे, तो उनके लिए क्या हो गया, वो आप कितने में बेचेंगे मार्केट में, 700 रुपए में। तो ये है। तो एग्जाम्पल यहां पर लिखा हुआ है, subsidy reduce the market price of the commodity, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद फर्टिलाइजर का एग्जांपल लेते हैं, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन 1000 था, मान लो जीएसटी 10% लगा तो प्राइस कितना हो गया, ग्यारह सौ रुपए। जीएसटी indirect tax की वजह से प्राइस बढ़ गया, लेकिन सब्सिडी पचास रुपए मान लो हर एक यूनिट में मिल गया, तो Market price कितना हुआ, एक हजार पचास। तो सब्सिडी की वजह से देखो ग्यारह सौ से घट के प्राइस कितना हो गया, एक हजार पचास। I hope आपको समझ में आया होगा। उसके बाद आते हैं factor cost and market price. ये बड़े इंपॉर्टेंट टर्म है, आपको अगर नेशनल इनकम समझना है या इकोनॉमिक्स समझना है तो आपको जीडीपी वगैरह समझना है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट काम में आएगा। तो factor cost का मतलब होता है भैया देखो, चार फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं। कौन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं बताएं जी? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कौन कौन से होते हैं? Land, labour, capital and enterprise. ठीक है, लैंड को मिलता है रेंट, लेबर को मिलता है वेजेस, कैपिटल को मिलता है इंटरेस्ट एंड एंटरप्राइज को मिलता है प्रॉफिट। ठीक है, तो अब ये चारों फैक्टर्स को जो पेमेंट किया गया, चारों फैक्टर्स को जो सर्विस के बदले उनके दिया गया, उसको बोलते हैं factor cost. उसको क्या बोलते हैं? Factor cost. तो factor cost refers to the amount paid to the factors of production. Factors of production कौन, मतलब land, labour, capital and enterprise for their contribution in the production process. ठीक है, समझ आया। अब Market price क्या है? देखो, market price refers to the price at which product is actually sold in the market. जिस रेट पर प्रोडक्ट मार्केट में बेचा जाएगा वो प्राइस Market price कहलाएगा। कैसे? अब देखो, मार्केट में जब चीजें आती हैं तो इन टैक्स लगता है, indirect tax लगा तो क्या होगा, रेट बढ़ेगा, और सब्सिडी लगेगा तो रेट घट जाएगा। तो कैसे पता चलेगा? Market price अगर आपको कैलकुलेट करना है तो factor cost में indirect tax जोड़ेंगे और सब्सिडी घटा देंगे तो क्या मिल जाएगा आपको, Market price मिल जाएगा। कैसे? अब आके देखते हैं कैसे मिल जाएगा।
देखो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना है 1000, तो factor cost कितना हो गया 1000। इसमें क्या करेंगे, इनडायरेक्ट टैक्स ऐड करेंगे, यानी जीएसटी ऐड किया, इनडायरेक्ट टैक्स तो कितना एक सौ अस्सी रुपए, तो ये कितना हो गया 1180। अब माइनस इसमें क्या करेंगे, सब्सिडी कितना पचास रुपए, तो आपका Market price कितना हो जाएगा ग्यारह सौ तीस रुपए। तो आप देख रहे हैं, या फिर net indirect tax, net indirect tax कैसे आएगा, indirect tax minus subsidy कितना है पचास रुपए, तो नेट इनडायरेक्ट टैक्स कितना हो गया एक सौ तीस। तो factor cost में अगर net indirect tax, factor cost कितना है एक हज़ार, नेट इनडायरेक्ट टैक्स जोड़ दिया एक सौ तीस रुपए, तो आपको कितना मिल जाएगा ग्यारह सौ तीस रुपए। देखें दोनों में आंसर सेम आया। तो ये Market price ऐसे कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है ना। आप ये एग्जाम्पल जरूर लिख लीजिएगा, नोट कर लें आप इसको, मैं आगे बढ़ता हूं। उसके बाद क्वेश्चंस कुछ दिए हैं मैंने आपको, कैलकुलेट, जिसमें क्वेश्चन मार्क है वो कैलकुलेट करना है। Factor cost कितना है वन थाउजेंड, इनडायरेक्ट टैक्स कितना है सौ रुपए, सब्सिडी कितना है अस्सी रुपए, Market price आपको कैलकुलेट करना है। तो Market price का फॉर्मूला क्या होता है, market price equal to factor cost plus indirect taxes minus subsidies. तो factor cost कितना है हजार, सॉरी दस हजार लिख दिया, हजार होगा। इनडायरेक्ट टैक्स कितना है सौ और माइनस करना है सब्सिडी, तो आंसर कितना आएगा एक हजार बीस रुपए। ये क्या कहलाएगा आपका Market price, ठीक है। अब दूसरे क्वेश्चन की बात करें, आपको factor cost कैलकुलेट करना है। तो मार्क देखो फॉर्मूला तो सेम है, market price equal to factor cost plus indirect tax minus subsidies, ठीक है। तो Market price दिया है पच्चीस सौ, factor cost नहीं मालूम है, इनडायरेक्ट टैक्स लिखा है थ्री सिक्सटी एंड सब्सिडी लिखा है साठ, तो ये पच्चीस सौ हो गया, ये ये हो जाएगा तीन सौ साठ में साठ घटाएंगे तो तीन सौ आ गया। अब ये इधर जाके माइनस हो जाएगा तो पच्चीस सौ माइनस तीन सौ equal to factor cost, तो factor cost इक्वल टू आ जाएगा बाईस सौ रुपये, ठीक है। आप इस तरीके से देखेंगे तो आपको चीजें समझ में आएंगी, बहुत ईजी है। उसके बाद आगे चलते हैं, मार्केट factor cost दिया है, Market price, indirect taxes पता करना है आपको। तो फॉर्मूला तो वही लिखेंगे हम, क्या लिखेंगे, market price equal to factor cost plus indirect tax minus subsidies.
तो Market price दिया है भैया 1030, factor cost भी दिया है 1000, प्लस indirect tax हमें नहीं पता है तो indirect tax, और माइनस सब्सिडी हमने किया 150, ठीक है। तो 1030 ये क्या हुआ, 1000 में 150 माइनस होगा तो 850 आया, प्लस indirect tax. अब ये 850 इधर जाके माइनस होगा, 1030 माइनस 850 इक्वल टू IDT, तो ये कितना आ जाएगा 180। तो indirect tax बराबर कितना आ गया 180 रुपये, ठीक है। आप इसको कैलकुलेट भी कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम चलें अगले क्वेश्चन की तरफ, इसमें आपको सब्सिडी कैलकुलेट करना है। तो सब्सिडी कैलकुलेट करना है तो फॉर्मूला तो वही लिखेंगे, क्या market price equal to factor cost plus indirect tax minus subsidy, ठीक है। तो Market price है 2100, factor cost है 2000, indirect tax है एक सौ अस्सी रुपये, सब्सिडी हमें पता नहीं है। तो 2100 ये कितना हो गया आपका 2180 माइनस सब्सिडी, तो ये इधर जाके माइनस होगा तो 2100 माइनस 2180 माइनस सब्सिडी, तो ये माइनस वन एट्टी यहाँ पे आया सब्सिडी, ठीक है, सॉरी वन एट्टी नहीं एटी आएगा, यहाँ माइनस से माइनस कट जाएंगे, तो सब्सिडी बराबर कितना आ गया आपका 80। तो इस तरीके से हम कोई भी चीज़ कैलकुलेट कर सकते हैं। चार फैक्टर्स में से कोई तीन फैक्टर दिए होंगे तो हम चौथा आसानी से कैलकुलेट कर पाएंगे। आप इसको कॉपी कर लीजिएगा। उसके बाद बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट टर्म जो है वो है net factor income from abroad, यानी NFIA। Net factor income from abroad का मतलब क्या होता है? नेट मतलब देखो, कुछ हमारे देश के लोग, कुछ हमारे नॉर्मल रेसिडेंट जो हैं हमारे देश में रहते हैं, लेकिन वो पिछले एक साल से कम रह के बाहर से पैसा कमा के लाए, और कुछ हमारे देश में रह, विदेशी हमारे देश में रहते हैं, वो अदर देश के नॉर्मल रेसिडेंट हैं, अदर कंट्रीज के, तो उनको जो पैसा, मतलब सुनो, मान लो हमारा एक बंदा है राम, ठीक है ना, राम नॉर्मल रेसिडेंट इंडिया का है, वो दुनिया से कमा के लाया मान लो एक लाख डॉलर, कितना लाया? एक लाख डॉलर, ठीक है। और एक दूसरा अमेरिकन रेसिडेंट है मान लो मिस्टर ट्रंप, ट्रंप, ठीक है, तो मिस्टर ट्रंप जो है वो इंडिया से कमा, वो हैं नॉर्मल रेसिडेंट कहाँ के, यूएसए के, लेकिन मान लो इंडिया से कमा के गए वो फोर्टी थाउजेंड डॉलर, तो हमें नेट इनकम अर्न हमने कितना किया, वन लाख डॉलर, हमने पे कितना किया, डॉलर फोर्टी थाउजेंड, तो नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड कितनी हो गई, डॉलर सिक्सटी थाउजेंड। ये हमारी नेट इनकम फ्रॉम अब्रॉड हो गई। अब देखो नेशनल इनकम पता करना होता है ना, तो क्या करना पड़ता है, नेशनल इनकम में अगर डोमेस्टिक इनकम मतलब हमारे घर की इनकम तो ये हो गई, और विदेशी जो हमें इनकम मिली उसको जोड़ दें तो हम हमें पता चल जाएगा कि हमारी टोटल इनकम कितनी है। तो domestic income plus net factor income from abroad अगर हम आपस में जोड़ दें तो हमें मिल जाता है नेशनल इनकम। अब ध्यान दीजिएगा, net factor income from abroad positive भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, जीरो। जैसे मान लो पॉजिटिव कब होगा, देखो हमें मिला एक लाख, एग्जाम्पल में हमने चुकाए कितने, चालीस हजार, तो हमारे पास पॉजिटिव इनकम है सिक्सटी थाउजेंड डॉलर की। दूसरा क्या हो सकता है, हमें मिले एक लाख, हमने पेमेंट किया मान लो एक लाख तीस हजार का, तो माइनस में हमारी इनकम हो गई कितनी, माइनस तीस हजार। और मान लो हमें मिला एक लाख डॉलर और हमने पेमेंट भी कितने का किया, एक लाख डॉलर का, तो बताओ हमारी इनकम क्या है, जीरो हो गई। तो net factor income पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है एंड जीरो भी हो सकती है। उसके बाद आगे चलते हैं, कंपोनेंट्स ऑफ NFIA। कंपोनेंट्स क्या हैं NFIA के? तीन कंपोनेंट्स हैं। नेट कंपनसेशन टू एम्प्लॉइज, देखो हमारे रेसिडेंट वर्कर विदेश से जो कमा के लाए और उसमें माइनस कर देंगे यहां पर जो रहने वाले नॉन रेसिडेंट वर्कर हैं, मतलब मान लो हमारा वर्कर कमा के लाया एक हजार दस हजार यूनिट और यहां वर्कर थे हमने उनको पेमेंट किया सात हजार यूनिट, सात हजार डॉलर, तो कितना हम हमारे पास नेट कंपनसेशन आया तीन हजार डॉलर का, ठीक है। <coughs> उसके अलावा अगर हम बात करें net income from property and entrepreneurship, मान लो कि हमारे किसी पर्सन की प्रॉपर्टी है अमेरिका में तो उसे रेंट मिलेगा, या हमारा कोई इन्वेस्टमेंट है अमेरिका में तो उसमें डिविडेंड मिलेगा, और इसी तरह से किसी की प्रॉपर्टी इंडिया में होगी तो हमें रेंट देना पड़ेगा, तो इसको नेट कर देंगे। और उसके बाद net retained earning, net retained earning मतलब retained earning of resident company located abroad, मतलब जो भारतीय कंपनियां हैं लेकिन हैं वो विदेशों में, और बहुत सारी विदेशी कंपनियां हैं जो है इंडिया में, तो उनकी रिटेन्ड अर्निंग। अब रिटेन्ड अर्निंग होता क्या है समझ लो। रिटेन्ड अर्निंग क्या होता है, कंपनी ने मान लो प्रॉफिट कमाया तो tax and dividend, tax and dividend देने के बाद देने के बाद जो प्रॉफिट बचता है उसको हम क्या कहते हैं, रिटेन्ड अर्निंग। उसको क्या कहते हैं, रिटेन्ड अर्निंग। तो हमारी कंपनी ने जो बचाया विदेश से और विदेशी कंपनी ने जो बचाया तो देश से, उसको नेट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, नेट रिटेन्ड अर्निंग।
तो इस तरीके से क्या होगा आपका, <coughs> तीनों फैक्टर्स को अगर हम जोड़ देंगे आपस में, तीनों फैक्टर्स को क्या करेंगे हम आपस में जोड़ देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, net factor income from abroad. So this is basic terminologies of the macro economics. अगले वीडियो में हम शुरू करेंगे नेशनल इनकम के important topics. So thank you very much दोस्तों, अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। Thank you so much.